नमस्कार दोस्तों, mudgalBaba में आपका स्वागत है। जैसा कि हमने Calendar से रिलेटेड पिछली वीडियो में देखा था कि Gregorian calendar जो हम डेली बेसिस पे यूज करते हैं डेट्स को ट्रैक करने के लिए, Julian Calendar को करेक्ट करके बनाया गया था। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि जो Calendar हम यूज कर रहे हैं क्या वो Calendar सोलर ईयर के साथ सिंक है, यानी कि क्या हमारा Calendar accurate है? जैसा कि हमें मालूम है, Julian Calendar जिसमें हर चौथे साल को लीप ईयर कंसीडर किया जाता था, सोलर ईयर के कंपैरिजन में लगभग 11 मिनट आगे था। इसी इनएक्यूरेसी को दूर करने के लिए सन 1582 में Gregorian calendar इन्वेंट किया गया, जिसमें Julian Calendar की लीप ईयर की कैलकुलेशन में मॉडिफिकेशन करके Calendar को और accurate बनाया गया। ये सब करने के बाद भी Gregorian calendar perfect नहीं है। ये Calendar लगभग 27 सेकंड्स आगे है सोलर ईयर के कंपैरिजन में। तो अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि क्या हमारे पास कोई भी परफेक्ट Calendar है? सीधे शब्दों में कहूं तो नहीं। इस समय पूरे संसार में जो भी Calendars यूज हो रहे हैं उनमें से कोई भी Calendar सोलर ईयर के साथ परफेक्टली सिंक नहीं है। हालांकि ऐसे बहुत से Calendar हैं जो Gregorian calendar से ज्यादा accurate हैं। उनमें से एक Calendar है Revised Julian Calendar. Revised Julian Calendar Gregorian calendar से लगभग 10 गुना ज्यादा accurate है। जहां Gregorian calendar में 27 सेकंड्स का एरर है सोलर ईयर के कंपैरिजन में, वहीं Revised Julian Calendar में सिर्फ 2 सेकंड का ही एरर है। Revised Julian Calendar की इस एक्यूरेसी का सीक्रेट इसकी लीप ईयर की कैलकुलेशन में है, जिसके अकॉर्डिंग Julian Calendar की तरह हर वो ईयर जो 4 से डिविजिबल होगा लीप ईयर माना जाएगा। हालांकि इस कैलकुलेशन में एक एक्सेप्शन भी है, वो ईयर जो 100 से डिविजिबल होगा पर उस ईयर को जब 900 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर 200 या 600 नहीं होगा, तो वो ईयर लीप ईयर नहीं होगा। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि जब Revised Julian Calendar Gregorian calendar के मुकाबले 10 गुना ज्यादा accurate है तो ये Calendar डेली बेसिस पे हर जगह यूज क्यों नहीं होता? इसका सिंपल सा आंसर ये है कि Gregorian calendar बहुत टाइम से यूज हो रहा है और हमारी जरूरत के अकॉर्डिंग बहुत accurate है। और वैसे भी Gregorian calendar और Revised Julian Calendar के बीच का डिफरेंस बहुत छोटा है। ये दोनों Calendar लगभग सन 2800 तक सिंक में रहेंगे। सन 2800 जो कि Gregorian calendar के अकॉर्डिंग लीप ईयर है, Revised Julian Calendar के अकॉर्डिंग लीप ईयर नहीं है। यानी कि Gregorian calendar के अकॉर्डिंग 29 फरवरी 2800, Revised Julian Calendar के अकॉर्डिंग 1 मार्च 2800 होगा। Revised Julian Calendar के साथ और भी Calendar हैं जो Gregorian calendar से ज्यादा accurate हैं। इनके बारे में फिर कभी बात करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आशा करता हूं कि आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। इस वीडियो के बारे में अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और साथ में हमारे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें and press the bell icon for more updates. Thanks for your time. Have a good day.